अस्सलाम वालेकुम students, today we discuss about the geometric और cis trans isomerism. Previous topic में जी आइसोमेरिज्म्स की हमने दो टाइप्स देखी थी, मेन टाइप्स, एक स्ट्रक्चरल isomerism था और दूसरा था हमारे पास ज्योमेट्रिक और cis trans isomerism. Structural isomerism की फर्दर फाइव टाइप्स थी, वो हमने प्रीवियस टॉपिक में एक्सप्लेन की थी। आज हम geometric isomerism की टाइप्स पढ़ेंगे या इटसेल्फ geometric isomerism को देखेंगे। इसका सेकंड नेम है जी cis trans isomerism. सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। It defined as the compounds which possess the same structural formula but differ with respect to position of the identical groups in space are called cis-trans isomers and phenomena is known as cis-trans isomerism. Basically ऐसे कंपाउंड्स जिनका स्ट्रक्चरल फार्मूला सेम होगा लेकिन डिफरेंस कहाँ पे आएगा, पोजीशन में, ठीक है। किसकी पोजीशन, आइडेंटिकल ग्रुप्स की पोजीशन स्पेस के अंदर, ठीक है। अब वो आइडेंटिकल ग्रुप्स क्या हैं वो आपको एग्जांपल से ज़्यादा अच्छे तरीके से आइडिया होगा। ये आइडेंटिकल ग्रुप्स जब इनकी पोजीशन हम चेंज कर देंगे तो इससे हमारे पास दो तरह के कंपाउंड बनेंगे, ठीक है, या जिसको हम कह सकते हैं सिस ट्रांस आइसोमर्स, और इस फिनोमेना को हम क्या कहते हैं, cis trans isomerism. एग्जाम्पल की तरफ आ जाते हैं, कंडीशन हम इसके बाद डिस्कस करेंगे। ये है जी हमारे पास टू ब्यूटीन का स्ट्रक्चर। टू ब्यूटीन जो है ये बेसिकली दो आइसोमर्स हैं, एक सिस आइसोमर है और दूसरा ट्रांस आइसोमर है, cis two butene and trans two butene. अब देखें इसको सिस टू ब्यूटीन और सिस को सिस क्यों कहा जाता है और ट्रांस को ट्रांस क्यों कहा जाता है, उसकी रीज़न ये है कि सिस में हमेशा क्या होगा, एक साइड पे एक जैसे ग्रुप होंगे, तो एक जैसे ग्रुप के लिए जो टर्म यूज़ की जाती है उसको हम क्या कहते हैं, आइडेंटिकल ग्रुप्स। अब ये देखें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है और इसके ऊपर वाली साइड पे या एक साइड पे मिथाइल मिथाइल और नीचे क्या लगा हुआ है जी, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, ठीक है। तो यही मेन पॉइंट था कि जो आइडेंटिकल ग्रुप्स हैं उनकी पोजीशन जो दूसरा आइसोमर हम बनाएंगे वो डिफरेंट हो जाएगी, ठीक है। तो अगर हमने इसका ट्रांस आइसोमर या जिसमें जी डिफरेंट ग्रुप्स अटैच्ड होंगे कार्बन डबल बॉन्ड के साथ वो ड्रॉ करें तो वो क्या होगा, आपने याद रखना है इन दोनों की पोजीशन को। ये जो मिथाइल है ये ये कार्बन है, एक कार्बन को हमेशा देखना है, इस कार्बन के इस साइड पे एक पे मिथाइल लगा हुआ है, एक पे हाइड्रोजन लगा हुआ है, ठीक है। इसको जस्ट शफल कर देना है इनकी पोजीशन को, तो ये किस में चेंज हो जाएंगे, ट्रांस में। वो कैसे, सिर्फ मैंने मिथाइल की मिथाइल को नीचे हमने लिख दिया और हाइड्रोजन को ऊपर लिख दिया, तो ये देखें हाइड्रोजन ऊपर चली गई है, मिथाइल नीचे आ गया, ठीक है। तो इससे हमारे पास क्या बन गया है, ट्रांस टू ब्यूटीन। तो ये वही पॉइंट है कि आइडेंटिकल ग्रुप्स की जो पोजीशन है जस्ट चेंज हो जाएगी, जिससे हमारे पास दो आइसोमर बन जाएंगे, एक सिस और दूसरा ट्रांस। सिस को सिस क्यों कहा जाता है, क्योंकि सिस जो है एक लेटिन वर्ड है, ठीक है, जिसका मतलब होता है सेम, यानी कि सेम साइड पे जो एक साइड पे जो है सेम ग्रुप लगे हुए हैं, और ट्रांस यानी कि एक साइड के ऊपर डिफरेंट ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है। तो इस वजह से इसको ट्रांस कहते हैं। अब इसको लिखने का तरीका भी देख लें, मैंने कैसे लिखा हुआ है।
हमेशा जब भी कोई भी अल्कीन का जो है स्ट्रक्चर आपने देखना है, कोई भी कंपाउंड होगा आपने देखना है कि आया वो cis trans isomerism शो करता है या नहीं करता, तो आपने क्या करना है, जहाँ पे भी डबल बॉन्ड होगा उसको जी लिख दें सबसे पहले, और फिर उसके बाद जो ग्रुप्स इसके साथ अटैच्ड हैं वो लिख देना। ये सी डबल बॉन्ड सी है, इसके साथ हाइड्रोजन भी लगी हुई है, ठीक है, ये देखें हाइड्रोजन भी लगी हुई है इस कार्बन के साथ और मिथाइल भी लगा हुआ है, तो मैंने इस कार्बन के साथ मिथाइल भी लगा दिया और हाइड्रोजन भी लगा दी। फिर उसके बाद ये दूसरा सेकंड कार्बन है जिसके दरमियान डबल बॉन्ड है, इसके साथ हाइड्रोजन भी लगी हुई है और मिथाइल भी लगा हुआ है, ठीक है। और फिर उसके बाद बाकी वही प्रोसीजर है कि इन आइडेंटिकल ग्रुप्स की जो पोजीशन है, एक कार्बन की पोजीशन को सिर्फ आपने चेंज कर देना है, जिससे हमारे पास क्या बन जाएगा, ट्रांस जो है आइसोमर। ये तो था जी सिस ट्रांस आइसोमर। आपने एक और बात भी याद रखनी है कि जो हमारे पास सिस है ना, सिस अनस्टेबल होता है और जो जितना ज़्यादा अनस्टेबल होगा वो उतना ज़्यादा most highly less stable highly reactive, ठीक है। और जो हमारे पास ट्रांस है ये मोर स्टेबल लेस रिएक्टिव, ठीक है। ये आपने ये पॉइंट आपने याद रखना है। इसके बाद जो है ना मेन पॉइंट है इसकी कंडीशन, हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा है या सिस ट्रांस isomerism कब शो होती है, वो हमें पता चलती हैं इसकी कंडीशन से। कंडीशन नंबर वन क्या है, there must be restricted rotation between two carbon atoms, ठीक है, कि दो कार्बन एटम्स के दरमियान जो है, ये दो कार्बन एटम्स हैं, इनके दरमियान जो रोटेशन है वो रिस्ट्रिक्टेड होनी चाहिए। अब इस बात का क्या मतलब है, इसको बड़े ध्यान से समझिएगा। इस बात का मतलब ये है कि ये देखें, ये दो कार्बन हैं, ठीक है, सपोज करें कि चलें ये कार्बन है, ठीक है, और इस कार्बन को ना जी मैंने एक बॉल की फॉर्म में जी शो किया हुआ है, ठीक है, एक बॉल ये है, एक बॉल ये है, और इन दोनों को अटैच कर दिया है मैंने एक थ्रेड के साथ, ठीक है, और यानी कि धागे के साथ, ठीक। तो ये दोनों जो हैं ये बॉल आसानी से जो है वो रोटेट कर सकते हैं, ये दोनों अपनी पोजीशन जो है वो चेंज कर सकते हैं, ये इजीली रोटेट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर इन्हीं के दरमियान में आप जो है डबल थ्रेड के थ्रू इनको बाउंड कर दें तो अब जो है ये रोटेशन शो नहीं करेंगे, ठीक है, ये रोटेट 360 डिग्री एंगल पे नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन। तो same case with double bond कि जब भी हमारे पास डबल बॉन्ड होता है ना, तो डबल बॉन्ड में जो रोटेशन होती है वो नहीं होती, जिसको हम कहते हैं, टर्म यूज़ करते हैं रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन। तो जब भी डबल बॉन्ड होगा, पहली कंडीशन क्या है कि उसमें डबल बॉन्ड होना चाहिए, यानी कि उसमें पाई बॉन्ड होगा। तो पाई बॉन्ड की वजह से क्या होगा, दो कार्बन एटम्स के दरमियान जो रोटेशन होगी वो रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी, वो रुक रुक जाएगी, सीज्ड हो जाएगी, ठीक है। तो पहली कंडीशन तो है ऑब्वियसली भाई इनमें जी डबल बॉन्ड है, ठीक हो गया।
अब और दूसरा पॉइंट क्या है कि two groups attach to the same carbon atom must be different. दूसरी कंडीशन क्या है कि जो कार्बन एटम है उसके साथ जो अटैच्ड ग्रुप हैं वो डिफरेंट होने चाहिए, ठीक है। अगर जो है यहाँ पे भी मिथाइल होता, यहाँ पे भी मिथाइल होता, तो ऐ-, ऐसे कंपाउंड हम कह सकते थे कि वो जो है रोटे, cis trans isomerism शो नहीं करते, ठीक है। उसकी एग्जांपल भी मैं आपको दे देती हूँ, ठीक है, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा। एग्जाम्पल में है जी हमारे पास वन ब्यूटीन, ठीक है। वन ब्यूटीन का स्ट्रक्चर क्या है जी, ये है जी वन ब्यूटीन, ठीक है। ये इसने दो बॉन्ड बनाए हैं, इसकी दो हाइड्रोजन, थ्री बॉन्ड्स हैं, तो जी one hydrogen, C H two और सी एच थ्री। अच्छा, अब इसको अगर हमने जी इसके सिस और ट्रांस आइसोमर्स ड्रॉ करने हैं तो जैसे मैंने आपको तरीका बताया क्या करना है, आपने सबसे पहले डबल बॉन्ड बनाना है दरमियान में, ठीक है। डबल बॉन्ड बनाने के बाद आपने क्या करना है, इस कार्बन के साथ जो है एक साइड पे हाइड्रोजन लगी हुई है, ठीक है, इस कार्बन के साथ दो हाइड्रोजन्स हैं, ठीक है, और इसके एक साइड पे हाइड्रोजन लगी हुई है और दूसरी साइड पे क्या लगा हुआ है जी, C H two C H three, ठीक है। तो पहले मैं इसका, इसको लिखती हूँ जी, ये कार्बन है, इसके साथ एक हाइड्रोजन ये और एक हाइड्रोजन ये, और दूसरी साइड पे क्या है, दूसरी साइड पे भी हाइड्रोजन ही है, लेकिन साथ में दूसरा कौन सा लगा हुआ है group, C H two C H three, ठीक है। ये तो हो गया इसका क्या है जी, इसका सिस, ठीक है। और अगर मैंने इसका ट्रांस शो करना है, ठीक है, आ, यानी कि ये जो है सपोज करें, अच्छा अब देखते हैं कि क्या आया सिस और ट्रांस, तो हम बाद में फैसला करेंगे, क्या देखते हैं कि क्या ये कंडीशन के ऊपर पूरा उतर रहा है, ठीक है। तो पहली कंडीशन है कि रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन होनी चाहिए, पाई बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, इसका मतलब है कि इसके अंदर जो है रोटेशन है वो रिस्ट्रिक्ट कर गई है, पहली कंडीशन तो इसमें है। दूसरी कंडीशन क्या है कि two groups attach to the same carbon must be different, ठीक है। तो इस कार्बन के ये जो अटैच्ड कार्बन है इसमें तो जो दोनों ग्रुप्स हैं वो डिफरेंट हैं, लेकिन इसमें जो ग्रुप हैं वो डिफरेंट नहीं बल्कि सेम है। यहाँ पे भी हाइड्रोजन है, यहाँ पे भी हाइड्रोजन है, तो इसका मतलब है कि चूंकि इसके दोनों साइड पे यहाँ अटैच्ड कार्बन के जो दोनों ग्रुप्स लगे हुए हैं वो क्या हैं, वो डिफरेंट होने की बजाय सेम हो गए हैं। इस वजह से हम कह सकते हैं कि वन ब्यूटीन जो है वो cis trans isomerism शो नहीं करता। शॉर्ट क्वेश्चन जो है मोस्टली पूछा जाता है कि why one butene does not show cis trans isomerism as then two butene does, ठीक है। Why one butene Does not show cis trans isomerism but two butene does, ठीक है। क्यों टू ब्यूटीन करती है, उसकी रीज़न क्या है कि उसके साथ उसके जो कार्बन होता है उसके साथ जो अटैच्ड ग्रुप होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, ठीक है। तो कंडीशन आपने याद रखनी है, इसीलिए इसकी सबसे पहले देखना हो कि cis trans isomerism है या नहीं, तो हम उसका क्या देखते हैं जी, बेसिकली उसके अंदर जो है अटैच्ड ग्रुप देखते हैं, ठीक है। अच्छा, अब जो है और भी काफ़ी एग्जाम्पल है हमारे पास आपकी बुक के ऊपर। एग्जाम्पल में जी मज़ीद एग्जाम्पल डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। पहले हमने डिस्कस की थी अल्कीन की एग्जाम्पल, अब जो है हम किसकी एग्जाम्पल डिस्कस करने लगे हैं, हम derivative of alkene, derivative of alkene, ठीक है। डेरिवेटिव ऑफ अल्कीन का क्या मतलब है? डेरिवेटिव ऑफ अल्कीन का मतलब ये है कि हमारे पास जो, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि हाइड्रोजन रिमूव करके क्या किया था, कोई और फंक्शनल ग्रुप लगा दिया था जिससे हमारे पास जो है वो एक और डेरिवेटिव बन गया था, ठीक है। अच्छा, अब डेरिवेटिव में जी C double bond C B R H C L C H three, ठीक है। और ये हमारे पास क्या है जी, cis one bromo one bromo two chloro propene, ठीक है। अच्छा, अब इसको नाम कैसे दिया है जी, वन ब्रोमो, ठीक है, वन टू और ये थ्री, वन ब्रोमो टू क्लोरो, ठीक है। और तीन कार्बन है तो तीन कार्बन वाले कार्बन को क्या कहते हैं, प्रोपीन, ठीक है। अब ई एन ई क्यों लगाया, क्योंकि दरमियान में डबल बॉन्ड है। और ये हमारे पास क्या है जी, ये है हमारे पास, इसको हम कह सकते हैं जी सिस, ठीक है, cis one chlor one bromo two chloro propene. अब इसको मैंने सिस क्यों कहा है, उसकी रीज़न ये है कि जो हमारे पास अटैच्ड ग्रुप हैं, ये देखें जिसमें क्या बताया कि एक साइड पे एक जैसे ग्रुप लगे हुए होंगे, ठीक है। तो एक जैसे हुए ग्रुप, अब ये आप, आप देखेंगे यहाँ पे क्लोरीन लगा हुआ है, यहाँ पे ब्रोमीन लगा हुआ है, तो ये सेम कैसे हुए, बेसिकली ये इनकी सीरीज सेम है, ये क्लोरीन और ब्रोमीन एक ही क्लास ऑफ कंपाउंड से बिलोंग करते हैं, इस वजह से हम कहते हैं चूँकि ये हेलो ग्रुप है तो इसलिए हम कहते हैं कि ये हमारे पास क्या है जी, सिस, ठीक है। और अगर हम इसका ट्रांस ड्रॉ करें तो ट्रांस के केस में क्या होगा, दरमियान में जी सबसे पहले डबल बॉन्ड, ठीक है, सिर्फ एक की पोजीशन आपने चेंज कर देनी है, ठीक है। तो जस्ट पोजीशन इसकी चेंज करें, इसकी चेंज करें, जिसकी मर्जी करें, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो इसको हम एज सच रहने देते हैं, बी आर एंड एच, ठीक है। और इसकी अगर हम पोजीशन चेंज करें तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, सी एच थ्री ऊपर आ जाएगा और ये सी एल नीचे, ठीक है। तो नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा जी ट्रांस, ठीक है, और है क्या, वन ब्रोमो टू क्लोरो प्रोपीन, ठीक है। ये तो होगी एग्जांपल डेरिवेटिव ऑफ अल्कीन। इसके अलावा और भी डिफरेंट एग्जांपल हैं, जैसे कि हमारे पास, अम, जितने साइक्लो अल्कीन्स हैं वो भी जो है cis trans isomerism शो करते हैं, लेकिन चूंकि वो आपके कोर्स में नहीं है, ठीक है, अल्कीन और डेरिवेटिव ऑफ अल्कीन को ही डिस्कस किया है और उसी को हम डिस्कस करते हैं। अगर जो है हम चाहते हैं कि डबल बॉन्ड जो है दो कार्बन के दरमियान अगर डबल बॉन्ड पाया जाए और वो रोटेशन शो करें, ठीक है, तो उसका एक ही तरीक़ेकार है, चूँकि इस, इस आप क्या करें, इसका जो है, आ, पाई बॉन्ड जो है वो ब्रेक कर दें, ठीक है। तो पाई बॉन्ड ब्रेक करने से क्या होगा, वो रोटेशन, क्योंकि फिर उसमें क्या हो जाएगा जी, सिंगल बॉन्ड रह जाएगा और सिंगल बॉन्ड तो इजीली रोटेशन शो कर सकता है। तो इसी वजह से हम क्या कह सकते हैं, और, अ, इस बॉ-, बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए हमें क्या चाहिए, अच्छी खासी एनर्जी। तो उस एनर्जी प्रोवाइड करने से क्या होगा, पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, जिसकी वजह से वो सिंगल बॉन्ड हमारे पास रह जाएगा और जिससे जो है वो रोटेशन शो कर सकता है, ठीक है। अच्छा, ये तो था हमारे।